हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों CG TET को लेकर महत्वपूर्ण अपडेट है दोस्तों, अब तक का सबसे बड़ा अपडेट ये होने वाला है। दोस्तों, टेट पर रोक नहीं, केंद्र राज्य से मांगा जवाब। दोस्तों CG TET को लेकर HIGH COURT में दोस्तों बिलासपुर निवासी सुशील कुमार गहरे ने अधिवक्ता ईशान वर्मा के माध्यम से एक याचिका पेश की थी और उस याचिका में बताया गया कि पूर्व में जो लोग डीएड करते थे वही सहायक शिक्षक के लिए पात्र माने जाते थे। इसके बाद national council for teacher education ने 28 जून 2018 को एक अधिसूचना जारी की। इसमें कहा गया कि बीएड करने वाले भी पात्र होंगे, मगर उन्हें नियुक्ति के दो साल के अंदर छः माह का ब्रिज कोर्स करना होगा। इस अधिसूचना को ही याचिका में चुनौती दी गई थी। लेकिन दोस्तों जिन जिन्होंने दोस्तों बिलासपुर निवासी थे उन्होंने टेट परीक्षा पर रोक लगाने को कहा। लेकिन दोस्तों HIGH COURT में चीफ जस्टिस व जस्टिस दीपक तिवारी की डिवीज़न में सुनवाई हुई और समय कम होने के कारण परीक्षा पर स्थगन से इनकार कर दिया। मगर केंद्र राज्य शासन एवं एनसीटीई और व्यापम को नोटिस जारी कर जवाब मांगा गया है। तो आप दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि कल टेट का एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा, क्या टेट का साल एग्ज़ाम जो है कल कैंसिल हो जाएगा? तो दोस्तों आपको बता दूं, आपको डरने वाली बात बिल्कुल भी नहीं है। कल जो भी सेंटर आपको मिला है वहाँ पर आपको जाना है, वहाँ पर एग्ज़ाम दोस्तों आपका भली भांति भली भांति होगा, आपको एग्ज़ाम दिला के आना है। इस पर दोस्तों अभी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अभी फ़िलहाल जो HIGH COURT है सीजी व्यापम को राज्य सरकार से अभी जवाब मांगा गया है। अब इस पर राज्य सरकार का सीजी व्यापम का क्या जवाब होता है देखने वाली बात है। लेकिन आपका एग्ज़ाम कल होके रहेगा, तो आप अपनी तैयारी करते रहिए। और अब तक का ये बहुत बड़ा अपडेट था।